ये इसलिए किया है स्रीमान जी कि हमारी यहां जल भराव की समस्या कम से कम साथ आठ बर्स से है और हम लगाता संगर्स करते आये लेकर हमारी समस्या का निदान आथ तक नहीं किया गया अब की बार हमारी लगवा एक महीने से इस्टा किसी बात पर चल रही है कि यहां इस समस्या का इस्ताई समाधन कराया जा है SDM महोदे ने आश्राशन दिया था उस बात को भी 15-20 दिन हो गए दो-तिन दिन पहले उन्हों ने यह जो डश्ट है जो आप देख रहे हैं इस सड़क जो है यह कहीं से खोदे के जो गिट्टी खुद रही है इसको लाकर डलवा दिया है इससे तो और हालत बैतर बदतर हो गए है चूंकि यहां यह गिट्टी रोजा ना गाली चल चलके पिस पिसके बारी को गई है और इसकी डश्ट तमाम अधिबक्ताओं के गले में होके अंदर जा रही है और फैसला भी बोजी इसका टेंडर के ही यह लोग डल गया है श्रीमान जी इसका कोई मेरे एक्सकाल से कोई टेंडर नहीं हुआ एस्टीम साहब ने अपने व्याप्यक में एनेस्टू वालों से कह दूँगा चूकर एनेस्टू वाले जो खनन होता है जो मिट्ती होते है वो एस्टीम साहब उसकी परमीसन देते है तो मैं भी पॉसिबल उनके अंदर में हो तो उन्होंने सडक तो बनाई नहीं यह खाना पूरी कर दी और ऐसी खाना पूरी की है कि यह समस्या और बढ़ गई है दूसरी बात करीब 20 दिन पहले मेर स्वय में आई थी मेरी भी बाता हुई थी तो उन्होंने कहा कि मैं 5-7 दिन में टेंडर पास करा के साइड में जो जगह है यह आप पीछे यह इंटर लोकें करा दूंगी सडक की समस्या आपने एस्टियम साबने कह दिया वह करा दें आज तक कोई समस्या का किसी प्रेकार का समाना नहीं हुगा आज मजबूरन हमें इह पुतला देहन इनका करना पड़ा है नगर विदायक हमारे यहां से हैं मेर यहां से हैं और तमाम हज्यारो बातकारी यहां से करोण रुपे राज़िस मिलता है गौपर्मेंट को हर महीने करोण रुपे बिलकुल आगे हम और कठो से कठोर कदम उठाएंगे हो सकता है हम अंसन करें आमन अंसन करें उसके बाद अगर कोई नहीं सुनता है तो हम आत्मधा तक के लिए तैयार है लेकि जब तक हमाद समस्या करते हैं अज आपने आज किजी आज बहुत है लेक पत्र बहे आता बारता के लिए उसको आमने एग्णोर कर दिया हमें कोई बारता करते हैं वह खामका जूटे आश्वासन देते हैं और बारता के बाद उनों लिए काम बोई इसलिए बुलाया था कर दो आपकी शड़क करा दी आप खुद देख सकते हैं य उस सो गई बढाखें हाँ ची साथ बिल्कोल बढाखें सら बिल्कोल बढाखें